राम राम किशान भाईयों किशान भाईयों आपको हम आज बताएंगे कि इस समय लगभख सभी फसलों में सुन्डियों का प्रकूब बहुत ज्यादा हो रहा है जिसकी रूख थाम के लिए आप सी एल एसल कम्पोनी का जो की नोरान प्लस इंडोसा कार्ब जो की मेवासा के नाम से आता अगिसान भाईयों हम बात करें सुन्डी नाशक एक केड़ नाशक होता है जो सुन्डियों की रोख थाम के लिए बहुत ही अच्छा और बहुत ही उप्योगी है आप इसका प्रियोग कर सकते हैं लोकी तरोई बैगन भिंडी कद्दू के फसल है या फिर गेंदे की फसल है या फिर गुलाब के फसल है तो जिस भी फसल में आप सुन्डियों से इस समय प्रशान है आप सी एल एसल क्राप लाइफ साइंस लिम्टेट कंपनी का जो की मेवासा के नाम से आता है यह इंसेक्टि साइड ले लीजिए आप और इस में जो केमकल होता है नो रान पांच दसमलों दो पांच परसद प्लस इंडोसा कारव चार दसमलों पांच परसद यसी फार्म यानि कि यह लिक्विड में घोल में आता है और इसको लेकर आप दो एमिल परत लीटर के चरकाओ करें तो आप अपनी फसलों में सुंडियों की रोक ठाम कर सकते हैं चाहे जिस प्रकार की सुंडियों चाहे जो फसलों जैसे बैगन की फसल है लोकी की फसल है तरोई की फसल है किसी भी प्रकार की फसल है यदि आप अपनी फसलों में सुंडियों से परिशान है दवाइयां काम नहीं कर रहे हैं जैसे कीड़ों को मारने में इस समय बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है कामगर नहीं हैं उनने माई नहीं पा रही हैं तो आप c l s r company का जो की मेवासा के नाम से घ्वा रहे हैं ये दवा मेवासा के नाम से आती है क्राउप लाइफ साइंस प्राइबेट लिम्टेट कम्पनी की जिसका आप घोल बनाकर अपनी खड़ी फसल पर छड़काओ कर सकते हैं आपकी जो खड़ी फसल है कोई भी फसल हो किसी भी फसल में इसका कोई बुरा असर नहीं पड़ता है किसी फसल में नुकसान दे नहीं है आप ये ध्यान रखें जब भी दवा का पुर्योग करें तो दवा में सिलिकान बेस स्टीकर जिसे आप चिपको के नाम से जानते हैं एक हैमल पर्त लीटर के हिसाब से घोल बनाकर इसका भी छड़काओ करें किसान भाईयों इसके साथ साथ आप ये ध्यान रखें कि जब भी दवा का छड़काओ करें तो आप सुबह के समय बहुत कम ही करें साम के टाइम आप वही करीबन चार बजे के आसपास चार बजे के बाद ही आप दवाईयों का घोल बनाकर अपनी खड़ी फसलों पर छड़काओ करें क्योंकि साम को साम को तापमान कम होने लगता है गिरने लगता है और दवाईयों को बारा गंटे लगबग रात में मिल जाते हैं जिससे दवाईया पूर्ण रुपें काम करती हैं और कीडों को मारने में सच्छम होती है किसान भाईयों यह जो मिवासा दवा देख रहे हैं यह लगबग आपको मार्केट में तीन सो से साड़े तीन सो रुपे के बीच मिल जाएगी थुड़ा कासली है लेकिन किसान भाईयों सुंडी के लिए है नहीं बाईयों आपको यदि महवासा नहीं मिल पाता है तो आप यह ध्यान रखें कि इसमें जो टेक्निकल है 9,5,25% और इसके साथ जो कंबिनेशन है इंडोसा का 4,5% इस कंबिनेशन का जिस भी अच्छी कंबिनेशन आपको मिल जाए आप लेकर अपनी फसलों पर खड़ी फसलों पर चड़काव करें तो आप सुंडी की रोग ठाम कर सकते हैं इसकी पुना चड़काव आप 10-12 दिन बाद पुना करें क्योंकि यह इतना अच्छी होती है कि इस सबको पूर्ण रूपेंड से 24 गंटे में 48 गंटे के लगबग सबको पूरी तरह सिनस्ट कर देता है आप इस दवा का प्रियोग हर फसल में कर सकते हैं किसी भी फसल में नुक्सान दे नहीं हैं यह ध्यान रखें कि दवा का प्रियोग करते समय आप अपने मुंग को ढखक किसान आपके ऊपर इसका कोई नुक्सान न पहुंचे किसान भाईयों इस दवा के प्रियोग से आप अपनी फसल को सुरच्छित रख सकते हैं किसान भाईयों यद जानकारी अच्छी लगे हो तो हमाले चैनल को सब्सक्राइब लाइक और सेर जरूर करें धन्यवाद